ओम्श्री परमात्मने नमह गजय गीता प्रथमही गूरू को शीशन वाओं हरी चर्णों में ध्यान लगाओं नजल सुनाओं अदबुत यार धारण से वो पेडा कार हर जो न कहे सुनो भगवाना अपने रूप बताए नाना उनका वैक अच्छु बेदन जाना किरपा कर फिरक हो सुझाना जो कोई तुमको नित ध्यावे भपिहाव से चेत लगावे रात दिवस तुमरे गुणगावे तुमसे दूचा मन नहीं भावे तुमरा नाम जबे दिनरार और करे नहीं दूची बार दूचा निराकार को ध्यावे अक्षर अलक नानी बतावे दूरो ध्यान लगाने वाला उन में कुण उता मन दलाला अर्जुन से बोले भगवान सुन प्यारे कच्छु दे कर ध्यान मेरा नाम जबे जपवावे नेक्रों में प्रेमा शुचावे मुझ बिन और कच्छु नहीं चावे रात दिवस मेरा खुण लगावे सुनकर मेरा नाम चार है रोम कन बारंबार जिन का ख्छर डूटे नहीं तार उनकी शता अटल अपार मुझ में जुणकर ध्यान लगावे ध्यान समय वे हलवो जावे कंठर के बोला नहीं जावे मन को दिविर माही समावे लज्जा भररू भी सारे मान अपना रहे नतन का ज्यान ऐसे जो मन ज्यान लगावे सोयोगिन में श्रेश्ट कहावे जो कोई ध्यावे निरगुणरू पूर्ण ब्रह्म अर्वचलानू निराकार सब बेद मतावे मरबुर्फी जहठान पावे जिसका कब हुन हो वे नाश्य प्यापक सब में जियो आकाश्य अटल अनादी आनंद घान जाने बिरला योगी जान ऐसा करे निरंतर ध्यान्य सब को समझे एक समान मन इंद या अपने वश राखे विशयाद के सुख कब हुन चाखे सब जीवों के हित मेरत ऐसा उनका सच्चामाद मह भी मेरे ही को पाते इश्य परमागति को जाते हल दोनों का एक समान इंतु कठिन है निरगुण ज्यान जब तक है मन में अभी मान तब तक होना मुश्किल ज्यान जिनका है निरगुण में प्रेम उनका दुरगट साधन दे मन टिकने को नहीं अधार इससे साधन कभी न अपार सगुण प्रह्म का सुगम उपाई सो मैं तुझको दिया बताई यग्यदाना दी कर्म अपारा मेरे अरपण करकर सारा अटल लगावे मेरा ध्यान समझे मुझको प्राण समान सब दुनिया से तोड़े प्रिये तुझको समझे अपनामी प्रेम मग्न हो अतियापार समझे यह संसार असार जिसका मननित मुझ में यार उनसे करता मैं हति प्यार केवट बन करना बचला हूँ भवसा करके पार लगा हूँ यह सब से उत्तम ग्यान इस से दूकर मेरा ग्यान फिर हो में गामों ही समान यह कहना ममसचा जान जो चाले इसके अनुसार महभी हो भव सागर पार महभी हो भव सागर पार राम राम भगवान श्री नाराइन देव के चर्णों में प्रणाम अनंत कोटी सब संत महत्माओं के चर्णों में प्रणाम गीता के परम प्रचारप सेड़ जी शिजे दयाजी गोयन का जिनोंने गीता प्रेश गोरकपुर की स्थापना की वे एक भगवत प्राप्त महापुरुष थे जो साधारन गरहस्त ओकर भी परम ज्यानिष्ट निश्काम के आचार्य पहले करनी करके पुना कथनी कहने वाले भगवत प्राप्ति के लिए अग्रसर हो इसके लिए जीवन परियंत उन्होंने अथक प्रयास किया उन्होंने बहुत सारी पुस्त के लिखी जैसे गीता तत्विवेचनी प्रेम भक्ती प्रकाश ध्यान अवस्था में प्रभुसे वार्तालाप इत्यादी सेड जी ने गीता के बारवे अध्याय के शलोक संख्या एक से आठ तक के भावों पर गजल गीता नामक कविता लिखी है जिसको रात्री में सोते समय पाट करने से विशेश शलाब होगा ऐसा सेड जी बताया करते थे गीता बाल संसकार शिविर के बच्चों ने गजल गीता की भाव पूर्वक प्रस्तूती दी है नाराएन नाराएन नाराएन